आप देख रहे हों 36 गड़का सबसे लोग प्रिये चैनल RNN News खबर आप तक नमस्कार मैं ही उनिमानी सिंग और आप देख रहे हैं 36 गड़का सबसे लोग प्रिये चैनल RNN News आएए अब बढ़ते हैं खबरों की ओर डबरा सेवस हाकारी समिती में मनाये गया क्रिसी रिण माफी तवहार जिसमें मुख्य अतिती के तोर पर छेतरी विधायक माननी ये राम कुमार यादाव तता विशिष्ट अतिथी के तौर पर पूरु नगर पंचाइट अध्यक्ष अनिल चंद्रा, किर्सी विभाग डभरा, जन्पत पंचाइट डभरा के अधिकारी सहित नगर के सैकडू किसानों ने रिण माफी के त्यवहार में पूंचे, जा इसी विभाग द्वारा दिया गया, किसानों के हित में काम करने का वचन देते हुए माननी ये राम कुमार विधायक जी ने किसानों को सायोग के लिए छेत्र के स्थमस्त उपस्ठित अधिकारीों से आगरा किया, कहा कि हमारे 36 गार कि मुख्या माननी ये मुख्यमंद्री जी का मुख्य कारे किसानों का विकास करना है सिवासाकारी समीती डबरा के अध़क्ष स्री छोटे लालचंद्र जी ने किसानों को नए-ने पद्दैसे रुपाई भुआई करने के भी तरीके सिखने वह वघ्यानिक तरीके से खेती करने तथा आधुनी खेती पर जोर दिया ताकि कम खर्च में अधिक धान पैदावार कर किसानों को लाप मिल सके अधिकारियों से अनुरोद किया गया कि हमें हमेशा किसान हित में कारी करें क्योंकि हमारे जीरे का मुख्य अधार क्रिसी है क्योंकि 36 गर क्रिसी पधान छेतर है क्रिसी से सब जूड़ा हुआ है यदि छेत्र में खुष रहेंगे तो छेत्र खुष रहेगा तदा हर दीन हर्मात तेवार मना जा सकेगा मैं संदेज देना चाहता हूं कि आज जो मानी भुपेश बगेल जी की जो सरकार है यह सरकार एक्षुल में चती जड़ के माटी पूत्र एक सरकार है आज जिस प्रकार की किसान की दर्द का हो थे एक किसान के दर्द जब धानला खेत में छीच के आया रहते और घर में वहर जब सोई रहते तो इन राजाला पणाम करते थे कथे कि बने पानी ले गिर दे बने फसल हो जाती तो आज महर करजला छूड़दार थे मोरो बेटी बे अगर जोतने वाला है वहर ऑला मतथी वहला गय कोई निकरतन आज आज पहले जो सरकार रहिसे औहर लोहा कंपणी में करया। और बड़े बड़े विजली कमपनी मन के करजा माप करें बोड़ दे किसान गरीब 36 गड़ार अब करजा माप करें अंधर परदेश ओर इसा तामिल लाडू और जर्मनी इटली रूस फ्रांस के आदी मन करजा माप करें आभी हमार भुपेज बगिल जी कहना है सही में 36 गड़ के मालिक जे मन हमला गड़ीम बैठा रहे है यहां के हकदार है उकर करजा माप होना चाहिए ऐसे समझ के सभी उजनार लागू करें थे आर एन नियूस के लिए डबरा से पुलकित दासमहंत की रिपोर्ट